दोस्तों EXAM मित्र में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे AIIMS 2021 का एम्स के द्वारा ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी किया गया है। ये आपके एग्जाम के रिगार्डिंग है। आप सभी अभ्यर्थी मुझे कमेंट बॉक्स में बार बार में पूछ रहे थे और इंस्टाग्राम पे भी मैसेज कर रहे थे कि सर एग्ज़ाम पोस्टपोन्ड होगा या नहीं होगा। तो दोस्तों इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन वो जारी कर दिया गया है, आपका एग्ज़ाम वो पोस्टपोन कर दिया गया है। तो दोस्तों इसकी आगामी डेट क्या है और कौन-कौन से एग्ज़ाम है वो पोस्टपोन किए गए हैं, कब तक के लिए किए गए हैं, तो आपको सारी जानकारी आपको इस वीडियो में जानने को मिलेगी। तो आप वीडियो को शुरू से अंत तक ज़रूर देखिए। और दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को जरूर दबाइए, जिससे कि आने वाले सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो दोस्तों ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी किया गया है, जानते हैं इस ऑफिशियल नोटिफिकेशन में क्या दिया गया है। तो दोस्तों ये एम्स के द्वारा ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी किया गया है, All India Institute of Medical Science के द्वारा। ये 25 मई आज की डेट का ही ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है। जैसा कि आपको सभी को पता है कि 25 मई लास्ट डेट थी, फाइनल रजिस्ट्रेशन की डेट एक्सटेंड कर दी गई थी। तो आज की डेट में ये नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। नोटिफिकेशन में क्या है दोस्तों, एमएससी कोर्सेज और बीएससी कोर्सेज फॉर 2021 सेशन रिगार्डिंग पोस्टपोनमेंट। तो दोस्तों ये जो नोटिफिकेशन जारी किया गया है वो एमएससी कोर्सेज के लिए है और बीएससी नर्सिंग कोर्सेज के लिए है। यहाँ पे दोस्तों कोई भी नोटिफिकेशन पैरामेडिकल के लिए नहीं है और साथ ही पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग के लिए भी यहाँ पे इसके रिगार्डिंग भी कोई भी नोटिफिकेशन जारी नहीं किया गया कि आपका एग्जाम है वो पोस्टपोन्ड होगा। यहाँ पे केवल दो कोर्सेज के लिए है, एमएससी और बीएससी नर्सिंग के लिए। तो अगर कोई भी अभ्यर्थी ये जानना चाह रहा है कि sir post basic BSc nursing या पैरामेडिकल का भी एग्जाम पोस्टपोन्ड होगा या नहीं होगा, तो दोस्तों ऑफिशियली नोटिफिकेशन जारी नहीं किया गया, केवल ये दो कोर्सेज के लिए ही किया गया है। तो इस दो कोर्सेज के लिए क्या दिया गया दोस्तों, in view of evolving situation due to COVID nineteen outbreak the competent authority of AIIMS has decided to postpone the conduct of following entrance examination schedule in June 2021। तो दोस्तों एम्स कोर्सेज और बीएससी नर्सिंग कोर्सेज 14 जून को एग्जाम डेट थी, तो इसको पोस्टपोन कर दिया गया। आगामी डेट की अभी तक यहाँ पे कोई डेट नहीं दी गई है। The revise date for conduct of the said examination will be notified in due courses of time through website. तो जो भी डेट है वो आपको ऑफिशियल वेबसाइट पे बता दी जाएगी, न्यू नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाएगा। तो दोस्तों अब ये कब हो सकता है, तो जैसा कि दोस्तों पैरामेडिकल का अभी तक कोई भी नोटिफिकेशन जारी नहीं किया गया है और साथ ही पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग का भी नहीं जारी किया गया है। तो दोस्तों कयास यही लगाए जा रहे हैं कि आपका जो एग्ज़ाम है अगर इनका पोस्टपोन नहीं होता है पैरामेडिकल का और पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग का, तो आपका एमएससी और बीएससी कोर्स बीएससी नर्सिंग के लिए आपका एग्ज़ाम है वो 27 जून को हो सकता है। दोस्तों ये हो सकता है, कंफर्म नहीं है। अगर इनके रिगार्डिंग कोई भी नोटिफिकेशन नहीं आता है, इनका एग्ज़ाम पोस्टपोन नहीं होता पैरामेडिकल का और पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग का, तो आपका जो एमएससी और बीएससी नर्सिंग के लिए है वो 27 जून को हो सकता है। एक ही दिन आपका एग्जाम है वो कंडक्ट करवाया जा सकता है। तो आपको दो वीक का एक्स्ट्रा समय मिल सकता है, लेकिन ये कंफर्म नहीं है, मैं बार बार मैं आपको बता रहा हूँ कि आपका 27 जून को हो सकता है दोस्तों। तो अगर पैरामेडिकल और पोस्ट बेसिक बीएससी के रिगार्डिंग अगर पोस्टपोन से रिलेटेड कोई भी न्यूज़ आती है, कोई भी अपडेट आती है, तो आपको वीडियो के माध्यम से हमारे चैनल पर जानने को मिलेगी। तो दोस्तों आपको केवल अगर मान के चलें तो ये केवल दो वीक का आपको एक्स्ट्रा समय मिला है। अब आपको इस दो वीक्स में आपको अच्छे से रीड करना है, अच्छे से स्टडी करनी है। जैसा कि मैंने आपको हर वीडियो में बताया कि एम्स एक ऐसी ऑटोनोमस बॉडी बची है जो अपने लेवल पे एग्ज़ाम कंडक्ट करवा रही है, और बाकी के अदर यूनिवर्सिटीज़ हैं, अदर कॉलेजेस हैं, वो नीट के बेसिस पे ही अब एडमिशन लेंगी। जो अदर कॉलेजेज है, जैसे जैसे कॉलेजेस हैं तो वो अपने नोटिफिकेशन जारी कर रहे हैं। बाकी कॉलेजेज हैं उनके भी जारी होने वाले हैं कि वो नीट के स्कोर के बेस पे ही बीएससी नर्सिंग एडमिशन लेगी, वो बीएससी में एडमिशन लेगी। तो ये बहुत ही दोस्तों ये मान के चलेगी अगर आप नीट के स्कोर के बेसिस पे एडमिशन लेना चाहते हैं तो कंपटीशन काफ़ी हाई हो जाएगा, क्योंकि नीट में आपको डीपली पढ़ाई करनी होती है, अच्छे से पढ़ाई करनी होती है, स्कोर भी आपको अच्छा करना होता है, तभी आपको दोस्तों उस स्कोर पे बीएससी नर्सिंग में एडमिशन मिल पाता है। अगर कोई भी ऑटोनोमस बॉडी होती है वो अपने लेवल पे एग्जाम करवाती है तो उनमें आपको ज़्यादा स्कोर नहीं करना होता है, आपको मीडियम स्कोर में ही आपको एडमिशन मिल जाता है दोस्तों काउंसलिंग में। तो दोस्तों ये आपके सामने एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है। अगर आपने एम्स का फॉर्म फिलअप किया है तो आप इसको अच्छे से यूटिलाइज़ कीजिए, समय को वेस्ट ना करें। और बात करें दोस्तों स्टडी मटेरियल की, काफ़ी सारे अभ्यर्थी ये पूछते हैं कि सर हमने एम्स का फॉर्म तो फिल कर दिया, लेकिन कौन सा स्टडी मटेरियल फॉलो करें जिससे कि हमारा सिलेक्शन है वो हंड्रेड परसेंट सुनिश्चित हो जाए। तो दोस्तों मैंने आपको पूर्व में बताया कि आपको सबसे पहले तो जो सबसे पहली चीज़ है वो है all previous year question paper, ये आपको सबसे पहले फॉलो करना है। All previous year question paper हैं हिंदी और इंग्लिश में, मैंने आपको प्रोवाइड करवा दिया है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक आपको मिल जाएंगे। अगर कोई भी अभ्यर्थी हिंदी में रीड करना चाहता है तो वो हिंदी में परचेज़ कर सकता है, और किसी अभ्यर्थी को हिंदी समझ में नहीं आती तो इंग्लिश में भी परचेज़ कर सकता है। तो दोनों का मैंने सेपरेट लिंक है वो प्रोवाइड करवा दिया, तो वहाँ से आप परचेज़ करके इनको अच्छे से सोल्व कर सकते हैं। और दोस्तों अगर आप all previous year question paper को सोल्व करते हैं तो ये मान के चलिए कि आपका सिक्सटी परसेंट चांसेस है कि आपके क्वेश्चन है वो आपके all previous year question paper से ही आते हैं। बाकी का जो फोर्टी परसेंट चांसेस है दोस्तों वो आता है आपका एन सी ई आर टी से। तो एन सी ई आर टी से दोस्तों आपको इलेवंथ और ट्वेल्थ की एन सी ई आर टी है वो आपको कंप्लीट करनी है। तो इसमें आपको कैसे कवर करना है दोस्तों, अगर आप थ्योरी बेस को रीड करेंगे तो दोस्तों आपका सिलेबस वो कवर नहीं हो पाएगा। तो एन सी ई आर टी में आपको एम सी क्यू सोल्व करने हैं, एम सी क्यू विथ सॉल्यूशन। अगर आपको चैप्टर वाइज विथ सॉल्यूशन मिलते हैं चैप्टर वाइज अगर एक चैप्टर से कितने एमसीक्यू बन रहे हैं इंपॉर्टेंट और उसका सॉल्यूशन भी अगर आपको मिलता है, चाहे वो फिजिक्स के हो, CHEMISTRY हो या BIOLOGY के, तो इसको अगर आप कंप्लीट करते हो तो आपका इलेवेंथ का और ट्वेल्थ का सिलेबस है वो आपका इन एमसीक्यू के बेस पे ही कंप्लीट हो जाएगा, आपको थ्योरी रीड नहीं करनी पड़ेगी। तो दोस्तों आपको ये दोनों चीज़ें कंप्लीट करनी है, all previous year question paper और साथ ही आपको NCERT। तो अगर आपने ये दोनों चीज़ें कंप्लीट कर ली दोस्तों, इन दोनों के लिंक है मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दे रखे हैं पहले से ही। काफ़ी सारे अभ्यर्थियों ने परचेज़ करके एक बार इनका सिलेबस भी कंप्लीट कर लिया, कुछ अभ्यर्थियों ने 2 से 3 बार भी कर लिया है। अब उनका जो टेस्ट सीरीज़ दोस्तों मैं उनको प्रोवाइड करवा रहा हूँ तो उनमें उनका स्कोर भी अच्छा आ रहा है। जैसे BIOLOGY में 30 क्वेश्चन होते हैं तो 30 में से वो 28, 29 और कोई कोई अभ्यर्थी तो 30 के 30 क्वेश्चन है वो राइट कर रहा है दोस्तों। तो इसी तरीके से आप भी अपनी प्रिपरेशन अच्छी कीजिए। अगर कोई अभ्यर्थी है वो 30 क्वेश्चन अगर सही कर रहा है तो ये मान के चलिए कि वो आपसे कितना कदम आगे चल रहा है। तो आप अपना टाइम वेस्ट ना करें। एम्स में आप एडमिशन लेने का मतलब है कि आपका जो करियर है वो सिक्योर हो जाएगा। अच्छी अपॉर्चुनिटी है दोस्तों, ये एक ऐसी ऑटोनोमस बॉडी यही बच्ची है जो अपने लेवल पे एग्जाम कंडक्ट करवा रही है। नेक्स्ट ईयर से हो सकता है कि ये भी नीट के स्कोर के बेसिस पे ही बीएससी नर्सिंग या पैरामेडिकल में एडमिशन ले दोस्तों। तो ये इस अपॉर्चुनिटी को नहीं गंवाना है, अच्छे से प्रिपरेशन करनी है। और मेरी तरफ से दोस्तों जो हो सकता है मैंने आपको सारे स्टडी मटेरियल प्रोवाइड करवा दिया, चाहे वो जीके का पोर्शन हो, PHYSICS का हो, CHEMISTRY का हो या BIOLOGY का हो। अगर इतना सब आपके लिए करने के बाद में भी दोस्तों अगर आप सिलेक्शन नहीं ले पाते हैं तो बाद में आपको रिग्रेट फील होगा। और दोस्तों ये मेरे लिए भी गलत चीज़ रहेगी कि मैंने आपके लिए इतनी मेहनत करके आपको स्टडी मटेरियल दिया, हर जगह आपको गाइडेंस दी और फिर भी आप सिलेक्शन नहीं ले पाए। तो दोस्तों ये मेरे लिए भी एक तरीके से रेस्पेक्ट वाली बात नहीं रहेगी। तो अगर आपको सिलेक्शन लेना है तो आप अच्छे से रीड कीजिए, जो स्टडी मटेरियल मेरे द्वारा प्रोवाइड किया जा रहा है अगर आप उसको फॉलो करते हैं दोस्तों तो 100% दोस्तों मैं श्योरिटी देता हूं आपको कि आपका एम्स में सिलेक्शन हो जाएगा, चाहे आप पैरामेडिकल की प्रिपरेशन कर रहे हो या आप कर रहे हो बीएससी नर्सिंग की, तो आपका दोनों में सिलेक्शन 100% हो जाएगा दोस्तों। इतनी श्योरिटी दोस्तों अगर कोई किसी को देता है तो वो कुछ भी कर सकता है दोस्तों, वो यूपीएससी को भी क्लियर कर सकता है, प्री मेंस हो या एंट्री हो। तो दोस्तों ये मेरे द्वारा श्योरिटी दी जा रही है। तो दोस्तों ये न्यूज़ थी आपकी एग्ज़ाम से रिलेटेड कि आपका एग्ज़ाम पोस्टपोन्ड हो चुका है और कितना समय मिल सकता है दोस्तों। तो मेरे हिसाब से आपको 2 वीक का समय मिला है कि आप 2 वीक का आपको एक्स्ट्रा समय और मिल गया। तो इस तरीके से अगर देखा जाए तो आपको मात्र 30 डेज़ और बचे हैं आपके। 30 डेज़ में आपको कंप्लीट अपना सिलेबस करना है। अगर जिन अभ्यर्थियों ने पहले ही अपना सिलेबस कंप्लीट कर रखा है तो उन्हें 2 से 3 बार रिवाइज़ करना है, अच्छे से प्रिपरेशन करनी है दोस्तों। और जिन्होंने अभी तक स्टार्ट नहीं किया है तो दोस्तों 30 डेज़ में अपना सिलेबस वो कंप्लीट कर लीजिए। रोज़ 8 से 10 घंटे अपना शेड्यूल बना लीजिए। अगर किसी तरह कोई डाउट है, कोई भी क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं या मुझे इंस्टा पे फॉलो करके वहाँ भी इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। इंस्टा और टेलीग्राम आईडी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा दोस्तों। तो दोस्तों इस स्टडी मटेरियल को आप ज़रूर फॉलो कीजिए, मेरा बस यही ओपिनियन है।
और मेरी अच्छे से गाइडेंस भी दोस्तों हर एक विद्यार्थी को दी जा रही है। तो अगर वो अपना करियर बनाना चाहते हैं तो स्टडी मटेरियल को आप 100% फॉलो कीजिए और अपना 100% सिलेक्शन सुनिश्चित कीजिए। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा, अगर कोई भी अपडेट आती है एम्स के द्वारा तो वो अपडेट आपको वीडियो के माध्यम से प्राप्त हो जाएगी। आप वीडियो को आपने लाइक कर दिया होगा अगर आपको वीडियो पसंद आया है। और दोस्तों आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और आपका प्यार और सपोर्ट इसी तरीके से बनाए रखिए। आप वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिए और आपके जो भी कलीग्स हैं उन्हें भी ये वीडियो उन तक पहुंचाइए, जिससे कि उन्हें भी ये इन्फॉर्मेशन पता चल सके। तो दोस्तों वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करके शेयर कीजिए। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।